नमस्कार भाइयों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको आज सुबह की वीडियो के अंदर भी बताया था कि काफ़ी ज़िलों के अंदर आज राजस्थान के अंदर जो है वो बारिश हो सकती है और अभी जो मैं डेटा चेक कर पा रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग काफ़ी ज़िलों के अंदर ऑलरेडी बारिश हो चुकी है और काफ़ी ज़िलों के अंदर आज रात के समय भी जो बारिश की संभावना है वो मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। लगभग अगर बात करें तो राजस्थान के 33 ज़िलों में से लगभग 28 ज़िलों के अंदर आज शाम के समय और आज रात के समय जो बारिश है वो हो सकती है। तो इसीलिए दोस्तों मैं आपके सामने ये वीडियो जो है वो लेकर के आया हूँ, क्योंकि आज जो है वो टाइम भी मिल गया शाम को वीडियो बनाने का और साथ ही जो है वो बारिश का जो अनुमान है वो भी आज रात के लिए मौसम विभाग के द्वारा लगाया गया है। तो मानसून अलर्ट 2019 के बारे में जो अपडेट है आज रात के लिए या शाम के लिए राजस्थान के बारे में, इसके बारे में हम राजस्थान के मैप की हेल्प से देखेंगे। लेकिन उससे पहले आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखें कि किस ज़िले के अंदर आप रहते हैं और साथ ही साथ इस चैनल के माध्यम से जो आपको जानकारी दी जा रही है वो क्या आपके एरिया के हिसाब से सही बैठ रही है या नहीं बैठ रही है, इसके बारे में ज़रूर आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें। तो चलिए अब हम देखते हैं किस तरह से मौसम आज शाम के समय या रात के समय जो है वो राजस्थान के विभिन्न ज़िलों के अंदर रह सकता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो महत्वपूर्ण बात यह है कि जो ट्रफ रेखा है वो राजस्थान के मध्य से अभी इस समय गुजर रही है, ठीक है। और ये चीज़ काफ़ी आप कह सकते हैं बेहतर चीज़ हुई है लगभग पिछले 24 से 48 घंटों के अंदर, जिसकी वजह से आपने देखा होगा कि जिन ज़िलों के अंदर बारिश नहीं हो रही थी, अब जैसे बाड़मेर के अंदर या जोधपुर के अंदर, तो उन क्षेत्रों के अंदर भी आपको जो है वो बारिश देखने को मिली है। नागौर के भी जो है वो कुछ क्षेत्रों के अंदर बारिश देखने को मिली है। चूरू के भी जो है वो एक भाई का कमेंट आया था कि हमारे एरिया के अंदर भी अच्छी बारिश हुई है। और इसका कारण यही है दोस्तों कि ट्रफ रेखा जो है वो राजस्थान के मध्य से गुजर रही है, यानी नीचे की ओर आ गई है। इसके साथ साथ में गुजरात के अंदर भी यहाँ पे जो है वो अच्छी खासी बारिश हो रही है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें तो अरब सागर के अंदर एक जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन है वो बना हुआ है, तो उसकी वजह से जो है वो प्रभाव पड़ रहा है। यहाँ से जो नमी वाली हवाएँ हैं, ये ख़ास तौर से बात करें जो जो पश्चिमी राजस्थान के विभिन्न ज़िले हैं उनको प्रभावित कर रही हैं। इसके साथ साथ में जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अंदर जो लो प्रेशर का एरिया बना हुआ था इस क्षेत्र के अंदर आप कह सकते हैं, तो यहाँ से भी जो नमी वाली हवाएँ हैं वो लगातार राजस्थान के अंदर प्रवेश कर रही है। तो एक तरह से अभी अगर देखें तो राजस्थान के लिए पूरे मानसून सीज़न का अगर आप कहते कहें तो सबसे बेहतर जो समय है वो इस समय बना हुआ है, या सबसे बेहतर समय जो होता है मानसून का उसमें से एक है। सबसे बेहतर तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि इससे पहले भी एक सीज़न इसी तरह का आया था जिसके अंदर लगभग आप ये मान करके चलिए कि तैंतीस में से लगभग इकतीस बत्तीस जिलों के अंदर बारिश का अनुमान लगाया गया था। और अभी आज के लिए अगर बात करें तो लगभग तैंतीस में से अट्ठाईस जिलों के आसपास, यानी तीन चार ज़िले ही ऐसे हैं जिनके अंदर कम बारिश का अनुमान है। बाकी ज़िलों के अंदर यहाँ पे जो है वो बारिश का अनुमान लगाया गया है। तीन चार ज़िलों के अंदर भी हो सकता है कि छुटपुट बारिश आपको देखने को मिले। तो यहाँ पर अगर सबसे पहले यहाँ पर बात करें दोस्तों, उत्तरी राजस्थान से हम शुरू करते हैं। तो उत्तरी राजस्थान के अंदर सबसे पहले गंगानगर ज़िले के अंदर बात करें दोस्तों तो गंगानगर ज़िले के अंदर कोई विशेष रात के समय बारिश का अनुमान नहीं है। हल्की फुल्की बौछारें एक दो स्थानों के ऊपर देखने को मिल सकती है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था कि जो उमस का माहौल है वो अगर बात करें तो राजस्थान के जो उत्तरी ज़िले हैं, चाहे आप गंगानगर हनुमानगढ़ की बात करें, चाहे आप यहाँ पर ऊपरी जो राज्य हैं जिनके अंदर पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, तो दिल्ली के अंदर भी आप कह सकते हैं, तो इन राज्यों के अंदर भी जो उमस का माहौल है वो बनेगा और साथ ही साथ अचानक बारिश हो सकती है, यानी थोड़े समय के लिए तेज़ बारिश का अनुमान यहाँ पे जो है वो लगाया गया है इन ज़िलों के अंदर। तो अच्छी बारिश का अनुमान नहीं है हालाँकि गंगानगर के अंदर, लेकिन उमस के साथ में बादल अगर छाते हैं आपके एरिया के अंदर तो उस स्थिति के अंदर थोड़ी बहुत जो है वो बारिश, थोड़े कम समय के लिए तेज़ बारिश आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन जो बारिश होगी वो बहुत ही कम क्षेत्रफल के अंदर यहाँ पे होने का अनुमान है। यही स्थिति लगभग हनुमानगढ़ के अंदर भी रहने वाली है अभी अगर बात करें 12 से 24 घंटों की तो ठीक है। इसके बाद में दोस्तों बात करें चूरू की, तो चूरू ज़िले के अंदर कुछ स्थानों के ऊपर यहाँ पे जो है वो आज शाम के समय आपको बारिश देखने को मिल सकती है। बाकी कल किस तरह का मौसम रहेगा इसके बारे में सुबह की वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे, और वो वीडियो भी दोस्तों आपको मालूम होगा कि काफ़ी दिनों से थोड़ा लेट हो रहा है, लगभग सात आठ बज जाते हैं वो वीडियो अपलोड करते करते। तो कल से मैं कोशिश करूँगा कि और जल्दी लगभग उसको छः बजे से पहले पहले आपको जो है वो प्रोवाइड करवाया जाए। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर बात करें सीकर ज़िले की, तो सीकर ज़िले के अंदर भी आज शाम के समय जो है वो बारिश आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे भी अच्छी खबर सीकर ज़िले के लिए निकल करके सामने आ रही है। और झुंझुनू ज़िले के अंदर भी जो बारिश का अनुमान है वो मौसम विभाग के द्वारा लगाया गया है। तो ये बड़ी अपडेट यहाँ पर झुंझुनू ज़िले के लिए भी निकल करके सामने आ रही है। यहाँ पर भी आपको शाम के समय जो है वो बारिश देखने को मिल सकती है। हालाँकि सीकर और झुंझुनू के अंदर देर रात बारिश का अनुमान नहीं है। अर्ली नाइट या आप कह सकते हैं कि लगभग सात आठ नौ बजे के आसपास आपको जो है वो बारिश देखने को मिल सकती है। शाम के समय भी उससे पहले भी बारिश जो है वो कुछ स्थानों के ऊपर यहाँ पे हो सकती है। इसके साथ साथ में जयपुर के अंदर दोस्तों बात करें तो राजधानी के अंदर जो है वो देर रात बारिश का अनुमान लगाया गया है। तो ये यहाँ पर बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है। रात के समय लगभग 12 बजे के बाद में भी बारिश हो सकती है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ज़रूर सावधान रहने की ज़रूरत है, क्योंकि दोस्तों पहाड़ी इलाका है और अगर भारी बारिश होती है, भले ही आधे एक घंटे के लिए या पंद्रह बीस मिनट भी अगर भारी बारिश होती है, तो उस स्थिति के अंदर भी जो जल भराव की स्थिति है वो यहाँ पर उत्पन्न हो सकती है। क्योंकि देखिए यहाँ पे जो लो प्रेशर का एरिया बना हुआ है मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश के अंदर, उसका इम्पैक्ट पड़ रहा है एक तो, और दूसरी चीज़ ये है कि ट्रफ रेखा भी इन इस एरिया के आसपास से गुजर रही है, तो आपको जो है वो यहाँ पर थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है। नागौर ज़िले के लिए भी यहाँ पे अच्छी खबर निकल करके सामने ये आ रही है दोस्तों कि नागौर ज़िले के अंदर भी आज शाम के समय और रात के समय आपको बारिश जो है वो देखने को मिल सकती है। और यहाँ पर किसान भाइयों के लिए निश्चित रूप से ये सीज़न कहें तो अच्छा रहा है निश्चित रूप से, क्योंकि बारिश अगर एवरेज की बात करें या जो औसत बारिश होती है राजस्थान के अंदर जिस हिसाब से, उससे तो कहीं ना कहीं ज़्यादा बारिश ऑलरेडी हो चुकी है। ख़ासतौर से बात करें पूर्वी और मध्य राजस्थान के अंदर तो, हालाँकि पश्चिमी राजस्थान के कुछ ज़िलों के अंदर जैसलमेर, बाड़मेर, इन ज़िलों के अंदर औसत बारिश ही हुई है, अभी अच्छी बारिश नहीं कह सकते, लेकिन अगर आगे आने वाले समय के अंदर थोड़ी किस्मत अच्छी रहती है तो यहाँ पे पश्चिमी राजस्थान के अंदर भी आपको अच्छे स्पेल जो है वो बारिश के देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर बात कर लें अगर जोधपुर ज़िले की, तो जोधपुर ज़िले के अंदर भी आपको जो है वो लगभग शाम के समय आठ या नौ बजे तक बारिश देखने को मिल सकती है। उसके बाद में हालाँकि संभावना कम है, लेकिन दोस्तों जब आठ नौ बजे तक बारिश की संभावना होती है तो उस कंडीशन के अंदर एक चीज़ जो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ वो ये है कि हवाओं की गति काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। अगर हवाएँ तेज़ चल रही है तो उस कंडीशन के अंदर हो सकता है कि जो अनुमान नौ बजे तक बारिश का लगाया गया था वो आठ बजे तक ही बारिश हो। अगर मान लीजिए हवाओं की गति काफ़ी कम हो जाती है तो उस कंडीशन के अंदर जो बारिश नौ बजे तक होने वाली थी वो हो सकता है कुछ देर लंबी चल जाए। तो ये चीज़ डिपेंड करती है अलग अलग एरिया के हिसाब से, क्योंकि जोधपुर ऐसा तो है नहीं कि एक दो किलोमीटर के अंदर फैला हुआ क्षेत्रफल है, लंबा चौड़ा क्षेत्रफल है, तो उस कंडीशन के हिसाब से जो उस समय एनवायरमेंटल कंडीशंस होगी उसके हिसाब से जो है वो यहाँ पर बारिश होने का अनुमान है। इसी तरह से बीकानेर ज़िले के अंदर भी दोस्तों आपको आठ नौ बजे तक शाम के समय या रात के समय आप कह सकते हैं कि बारिश देखने को मिल सकती है। इसके बाद में यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट ज़िले की अगर हम बात कर लें बाड़मेर ज़िले की, तो बाड़मेर ज़िले के अंदर भी अच्छी खबर यहाँ पे जो है वो निकल करके सामने आ रही है। बाड़मेर ज़िले के अंदर भी बारिश का जो अनुमान है आज शाम के समय और रात के समय जो है वो लगाया गया है। देर रात भी आपको बारिश यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो बड़ी अपडेट बाड़मेर ज़िले के लिए निकल करके सामने आ रही है। कुछ स्थानों के ऊपर यहाँ पे दोस्तों भारी बारिश भी हो सकती है, तो थोड़ा सा ज़रूर आप सावधान रहें। इसके बाद में जैसलमेर ज़िले के अंदर आपको हल्की बारिश देखने को मिलेगी। रात के समय बात करें तो बहुत ज़्यादा भारी बारिश का अनुमान नहीं है, लेकिन एक दो स्थानों के ऊपर, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको कहा है कि अरब सागर के अंदर जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन है वो बना हुआ है। हालाँकि अपने पास गुजरात तक का ही तक का ही मैप है, तो इस वजह से यहाँ पे मैं गुजरात के ऊपर ही आपको ये साइक्लोनिक सर्कुलेशन दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे बात करें तो अगर इससे इसके अंदर साइक्लोनिक सर्कुलेशन के अंदर थोड़ा बदलाव होता है या ये थोड़ा उत्तर की ओर शिफ्ट होता है तो उस कंडीशन के अंदर आपको जो है वो जैसलमेर के अंदर भी बारिश, अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है। फिलहाल बाड़मेर के लिए अनुमान लगा दिया गया है, लेकिन जैसलमेर के अंदर अभी हल्की बारिश का ही यहाँ पे अनुमान लगाया गया है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर बात कर लें अगर हम पाली ज़िले की, तो पाली ज़िले के अंदर भी बारिश का अनुमान है और साथ ही साथ अजमेर ज़िले के अंदर भी बारिश का जो अनुमान है वो लगाया गया है। अभी तक जितने भी ज़िले अपने कवर किए हैं उसके अंदर से अगर कम बारिश की संभावना बात करें तो एक तो अपने यहाँ पे जो है वो बाड़मेर के अंदर, इसके अलावा बीकानेर और कुछ जो है वो गंगानगर, हनुमानगढ़ के क्षेत्रों के अंदर और चूरू के अंदर आप कह सकते हैं। तो लगभग आप कह सकते हैं कि चार पाँच ज़िले ही ऐसे हैं जिनके अंदर कम बारिश की संभावना है, बाकी अच्छी बारिश की संभावना जो है वो बाकी ज़िलों के अंदर लगाई गई है। इसके बाद में जालोर के अंदर, सिरोही के अंदर भी अच्छी बारिश हो सकती है रात के समय, और राजसमंद और भीलवाड़ा के अंदर भी बारिश का जो अनुमान है वो रात के समय लगाया गया है। उदयपुर, डूंगरपुर और बांस बांसवाड़ा के अंदर बात करें तो यहाँ पर आपको भारी बारिश देखने को मिल सकती है। यहाँ पे निश्चित रूप से सावधान रहने की ज़रूरत है। चित्तौड़गढ़ ज़िले के अंदर भी दोस्तों आपको भारी से अति भारी बारिश जो है वो कुछ स्थानों के ऊपर देखने को मिल सकती है, और भीलवाड़ा के अंदर भी अच्छी खासी बारिश जैसे का मैं जैसा कि मैंने आपको बताया है हो सकती है। इसके साथ साथ में हाड़ौती क्षेत्र के अंदर भी अगर बात करें तो झालावाड़, बारां, कोटा, बूंदी इन ज़िलों के अंदर जो है वो भयंकर बारिश आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि मध्य प्रदेश से जो लो प्रेशर का एरिया है वो पूरी तरह से अपना असर दिखा रहा है और यहाँ से जो नमी वाली हवाएँ हैं वो ख़ास तौर से बात करें तो हाड़ौती क्षेत्र के अंदर आ रही है। सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर भी जो है वो आप कह सकते हैं कि मानसूनी बारिश से वंचित नहीं रहेंगे, यानी यहाँ पर भी बारिश का अनुमान लगाया गया है। टोंक के अंदर, भरतपुर के अंदर और अलवर के अंदर भी आज रात के समय जो है वो बारिश हो सकती है। उम्मीद करूँगा कि आपको ये जो इन्फॉर्मेशन दी गई है ये आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी। अगर आपको लगे कि कुछ सही जानकारियाँ आपको इस चैनल के माध्यम से दी जा रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल वीडियो को पूरा देखने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।